Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 2019 की जितनी भी महिलाएं चर्चे में रही हैं उन महिलाओं के बारे में टॉप 40 एमसीक्यू के माध्यम से डिस्कस करने वाले हैं और इनसे रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे, जो कि आपके आगामी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में आईएएफ की फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला कौन बनी है? आईएएफ यानी कि इंडियन एयरफोर्स, इसकी फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला बन गई है अवनी चतुर्वेदी। और अवनी चतुर्वेदी किस राज्य से बिलोंग करती हैं? तो अवनी चतुर्वेदी मध्य प्रदेश के रीवा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं। और बात यहाँ पर आईएएफ की आई है यानी कि इंडियन एयरफोर्स की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 8 अक्टूबर 1932 को। और आज़ादी से पहले इसे रॉयल इंडियन एयरफोर्स के नाम से जाना जाता था। और इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आईएएफ का मुख्यालय स्थित है नई दिल्ली में। और इसके अध्यक्ष कौन है? अभी तो अध्यक्ष हैं बी एस धनोआ, लेकिन अभी नए अध्यक्ष की भी नियुक्ति कर दी गई है। उनका नाम क्या है? आर के एस भदौरिया। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रैक इवेंट में गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय एथलीट कौन है? तो ट्रैक इवेंट में गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय एथलीट बन गई है हिमा दास। और यह भारत के किस राज्य से बिलोंग करती है? यह बिलोंग करती है असम से और इन्हें ढींग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। और यह असम राज्य की स्पोर्ट्स ब्रांड एम्बेसडर भी है, साथ ही यह एडिडास की भी ब्रांड एम्बेसडर है। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएएफ की पहली महिला फायर फाइटर कौन बनी है? तो फायर फाइटर महिला बन गई है तान्या सन्याल। और अभी मैंने अवनी चतुर्वेदी के बारे में बताया। अवनी चतुर्वेदी कौन है? यह फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला है और तान्या सन्याल बन गई है पहली महिला फायर फाइटर। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीडब्ल्यूएफ में गोल्ड जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई हैं? तो यह बन गई हैं पीवी सिंधु। बीडब्ल्यूएफ यानी कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, इसकी स्थापना हुई थी 1934 में। इसका मुख्यालय स्थित है कुआलालंपुर मलेशिया में। और पीवी सिंधु भारत के किस राज्य से बिलोंग करती है? यह बिलोंग करती है तेलंगाना से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी में 2000 रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है? इनका नाम है मिताली राज, जिन्होंने टी ट्वेंटी में 2000 रन बनाया है। और मिताली राज भारत के किस राज्य से बिलोंग करती हैं? यह बिलोंग करती हैं राजस्थान से। और अभी कुछ समय पहले ही इन्होंने टी ट्वेंटी मैचों से संन्यास भी ले लिया है, ये भी आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नैसकॉम की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो नैसकॉम की पहली महिला अध्यक्ष बन गई है देवजानी घोष। और यहाँ पे हम नैसकॉम की फुल फॉर्म के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। नैसकॉम की फुल फॉर्म होती है National Association of Software and Services Companies. इसकी फुल फॉर्म है नैसकॉम की। इसकी स्थापना हुई थी 1988 में और इसका मुख्यालय स्थित है नोएडा, उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, वर्ल्ड बैंक की सीएफओ बनने वाली पहली भारतीय महिला का नाम क्या है? तो वर्ल्ड बैंक के भी हाल ही में सीएफओ नियुक्त की गई हैं, इनका नाम है अंशुला कांत। और अंशुला कांत पहले एसबीआई की एमडी थी, ये भी आप याद रखिएगा। और बात यहाँ पर वर्ल्ड बैंक की आई है तो इसकी स्थापना कब हुई थी? जुलाई 1945 में। इसके अध्यक्ष कौन है? तो वर्ल्ड बैंक के प्रेजेंट टाइम के अध्यक्ष हैं डेविड मलपास और यह तेरहवें क्रम के अध्यक्ष हैं और अमेरिका से हैं। और वर्ल्ड बैंक की कितनी मेंबर कंट्रीज हैं? 189। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएमएफ की सीईओ बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो इसी वर्ष आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की सीईओ बनी है, भारतीय महिला है, इनका नाम है गीता गोपीनाथ। और गीता गोपीनाथ पहले केरल के मुख्यमंत्री की भी मुख्य आर्थिक सलाहकार रह चुकी हैं। आईएमएफ की स्थापना हुई थी 1945 में, इसका मुख्यालय स्थित है वॉशिंगटन डीसी में और इसकी भी मेंबर कंट्रीज है 189, क्योंकि जो भी कंट्री वर्ल्ड बैंक की सदस्य होती है वह ऑटोमेटिक ही आईएमएफ की भी मेंबर हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएनएसए की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला का नाम क्या है? तो आईएनएसए यानी कि इंडियन नेशनल साइंस एकेडमी, इसकी अध्यक्ष अभी हाल ही में बनाई गई है चंद्रिमा शाह। आईएनएसए की स्थापना कब हुई थी? 7 जनवरी 1935 को और इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एबल पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला का नाम क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि एबल पुरस्कार फर्स्ट टाइम किसी महिला को दिया गया है। इनका नाम है करेन उल्हनबेक। यह अमेरिका की एक प्रसिद्ध मैथमेटिशियन है, अमेरिका से बिलोंग करती है। और एबल पुरस्कार की यदि हम बात करें तो इसे गणित का नोबल भी कहा जाता है एबल पुरस्कार को, और यह जीत लिया है करेन उल्हनबेक ने। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएस ओपन जीतने वाली पहली कनाडाई महिला कौन बन गई है? तो अभी हाल ही में यूएस ओपन खत्म हुआ है, आप सभी जानते हैं, और यूएस ओपन का फाइनल जीतने वाली महिला बन गई है, पहली कनाडाई महिला बन गई है बियांका एंड्रिस्की। और इन्होंने फाइनल में अमेरिका की टेनिस स्टार सेरेना विलियम्स को हराया था।
बियांका एंड्रेस्की याद रखिएगा। और बात यहाँ पर यूएस ओपन की की जा रही है तो इसकी स्थापना हुई थी 1881 में और यह हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। और इस बार जो यूएस ओपन खेला गया, इसका यह एक एडिशन था, तो एडिशन भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति बन गई है जुजाना कैपिटोवा। तो स्लोवाकिया के बारे में जान लेते हैं। स्लोवाकिया की कैपिटल क्या है? ब्रतिस्लावा। करेंसी क्या है? यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूनिसेफ के द्वारा किस भारतीय महिला को मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित की जाएंगी बॉलीवुड अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा। किसके द्वारा? यूनिसेफ के द्वारा। यूनिसेफ यानी कि यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड, इसकी स्थापना हुई थी 11 दिसंबर 1946 को। इसका मुख्यालय स्थित है न्यूयॉर्क में। सबसे इंपॉर्टेंट है इसकी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का नाम, तो यूनिसेफ की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है हेनरीटा एच फोर, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएएफ की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर कौन बनी है? और यह बन गई है हीना जायसवाल। आप लोगों को तीन नाम में कंफ्यूज नहीं होना है। जो अवनी चतुर्वेदी है, यह फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला है। हीना जायसवाल पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर, और तान्या सान्याल यह फायर फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला है, इसलिए कंफ्यूज नहीं होइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की पहली महिला सैन्य राजनयिक कौन बन गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो दिन पहले ही मैंने आप लोग बताया था, और यह बन गई है विंग कमांडर अंजलि सिंह। और इनकी नियुक्ति कहाँ की गई है? रूस में। तो रूस की कैपिटल क्या है? मॉस्को। करेंसी क्या है? रूबल। यहाँ की संसद का नाम ड्यूमा। रूस के प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर पुतिन। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? दमित्री मेदवेदेव। और कुछ समय पहले ही रूस ने विश्व का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर लॉन्च किया था। विश्व का पहला तैरता परमाणु रिएक्टर रूस के द्वारा लॉन्च किया गया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की पहली पूर्णकालिक वित्त मंत्री कौन बनी है? तो स्वतंत्र भारत की पहली महिला पूर्णकालिक वित्त मंत्री बनी है निर्मला सीतारमण। निर्मला सीतारमण पहले पूर्णकालिक रक्षा मंत्री भी रही हैं और अब यह बन गई है महिला पूर्णकालिक वित्त मंत्री। और इस वर्ष का जो बजट पेश किया गया था, आम बजट, इन्हीं के द्वारा पेश किया गया था। और निर्मला सीतारमण जी ने कुछ समय पहले ही 10 बैंकों के विलय की भी घोषणा की है। और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है? तो निर्मला सीतारमण कर्नाटक से राज्यसभा सांसद हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक 2020 के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह बन गई है विनेश फोगाट। और 2020 ओलंपिक कहाँ आयोजित किया जाएगा? टोक्यो, जापान में। और बात यहाँ पर ओलंपिक की की जा रही है, तो ओलंपिक के बारे में जान लेते हैं। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी यानी कि आईओसी, इसकी स्थापना हुई थी 1894 में और इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आईओसी का मुख्यालय स्थित है लॉजन, स्विट्जरलैंड में। तो ये आप याद रखिएगा। और विनेश फोगाट भारत के किस राज्य से बिलोंग करती है? हरियाणा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लिट्समैन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित की गई है मलाला यूसुफजई। इन्हें अभी हाल ही में ग्लिट्समैन अवार्ड दिया गया है। इनका नाम याद रखिएगा। और इनकी एक बुक है जो कि अभी चर्चे में रही है, वी आर डिस्प्लेस्ड. यह बुक भी इन्हीं के द्वारा लिखी गई है, मलाला यूसुफजई। और यह सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली भी महिला है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मैक्सिको का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, इस सर्वोच्च नागरिक सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो मैक्सिको के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित की गई हैं भारत की पहली महिला राष्ट्रपति, जिनका नाम क्या है? प्रतिभा पाटिल जी। यह भारत की पहली महिला राष्ट्रपति रही थी और इन्हें दिया गया है मैक्सिको का सर्वोच्च नागरिक सम्मान। तो इसका नाम क्या है? मैक्सिको के सर्वोच्च नागरिक सम्मान का नाम है ऑर्डर ऑफ एजेक्ट ईगल। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिस इंग्लैंड का खिताब किसने जीता है? हमें मिस इंग्लैंड का खिताब जीता जिसने है उसका नाम इसलिए याद रखना है क्योंकि यह भारतीय मूल की है और इनका नाम क्या है? भाषा मुखर्जी। और इन्होंने ही मिस इंग्लैंड 2019 का खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिस डीफ इंटरनेशनल इसका खिताब किसने जीता है? तो मिस डीफ इंटरनेशनल का खिताब जीत लिया है विदिशा बालियान ने। और यह भारत के किस राज्य से बिलोंग करती है? यह बिलोंग करती है उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। यह गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है और लखनऊ हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी का भी निर्वाचन क्षेत्र है। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। यहाँ की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिस इंडिया 2019 का खिताब किसने जीता है? और यह जीत लिया है सुमन राव ने। सुमन राव भारत के किस राज्य से बिलोंग करती है? यह बिलोंग करती है राजस्थान से। और उपविजेता यानी कि रनर अप कौन रही? संजना विज, जो कि तेलंगाना से बिलोंग करती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे कम उम्र में टी ट्वेंटी मैच खेलने वाली पहली खिलाड़ी कौन बन गई है? तो पहली भारतीय खिलाड़ी बन गई है सैफाली वर्मा। इन्होंने पंद्रह वर्ष की आयु में टी ट्वेंटी मैच में पदार्पण किया है और इन्होंने किनका रिकॉर्ड तोड़ा है? इन्होंने स्नेहा दीप्ति का रिकॉर्ड तोड़ा है। इनका नाम आप जरूर याद रखिएगा, सैफाली वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीतने वाली भारत की पहली महिला पैरा एथलीट यह कौन बन गई है? तो आप सभी जानते हैं, इसी वर्ष दो लोगों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था, बजरंग पुनिया और दीपा मलिक। तो दीपा मलिक बन गई हैं भारत की पहली पैरा एथलीट जिन्होंने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीता है। यह खेल जगत का सर्वोच्च पुरस्कार है। इसकी स्थापना की गई थी 1991-92 में और सबसे पहले किसे दिया गया था? विश्वनाथन आनंद को। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की किस बॉक्सर ने छह बार वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप का खिताब अपने नाम किया है? तो छह बार की विश्व विजेता है बॉक्सिंग में मैरी कॉम और यह भारत के किस राज्य से बिलोंग करती है? मणिपुर से। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? एन बीरेन सिंह। गवर्नर कौन है? नजमा हेपतुल्ला। और विश्व का पहला फ्लोटिंग पार्क कहाँ स्थित है? तो फ्लोटिंग पार्क भी स्थित है मणिपुर में ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। हम कुछ क्वेश्चन ऑबिचुरी से भी रिलेटेड डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अभी हाल ही में दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री का निधन हुआ है और वह कौन थी? सुषमा स्वराज। और अभी हाल ही में दिल्ली की तीन बार मुख्यमंत्री रही शीला दीक्षित का भी निधन हुआ है, इसलिए इन दोनों का नाम आप याद रखिएगा। और सुषमा स्वराज जी भारत की विदेश मंत्री भी रह चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध ज्ञानपीठ पुरस्कार, जो प्रसिद्ध ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता थी उनका भी हाल ही में निधन हुआ है, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है कृष्णा सोबती। नाम आप याद रखिएगा, इनका निधन हो चुका है और 2017 में इन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड से सम्मानित किया गया था और इसी वर्ष यानी कि 25 जनवरी 2019 को ही इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला डीजीपी का निधन हुआ है, उनका नाम क्या है? तो अभी हाल ही में भारत की पहली महिला डीजीपी का निधन हुआ है, इनका नाम था कंचन चौधरी भट्टाचार्य। यह भारत की पहली महिला डीजीपी होने के साथ साथ भारत की दूसरी महिला आईपीएस थी। पहली महिला आईपीएस किरण बेदी हैं और दूसरी थी कंचन चौधरी भट्टाचार्य, जिनका हाल ही में निधन हो चुका है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाली पहली महिला आईपीएस का नाम क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इनका नाम है अर्पणा सिंह। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली यह पहली भारतीय महिला आईपीएस है और अभी हाल ही में इन्हें तेनजिंग नॉर्गे अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में daughter of the nation award से किसे सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह सम्मानित की गई हैं लता मंगेशकर जी। लता मंगेशकर जी को 1989 में दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया गया था, 2001 में भारत रत्न, 1969 में पद्म भूषण और 1999 में पद्म विभूषण से भी सम्मानित की जा चुकी हैं। लता मंगेशकर नाम आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चेंज मेकर अवार्ड से किस भारतीय महिला को सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित की गई है पायल जांगिड़। यह राजस्थान से बिलोंग करती है और इन्हें अवार्ड क्यों दिया गया है? तो बाल श्रम और बाल विवाह के खिलाफ एक्शन लेने के लिए, कार्रवाई करने के लिए इन्हें अवार्ड दिया गया है। और इन्हें अवार्ड दिया किसने है? तो Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा इन्हें अवार्ड दिया गया है। Bill and Melinda Gates Foundation, इसकी स्थापना हुई थी 2000 में बिल गेट्स और मिलिंडा गेट्स के द्वारा। और इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? सिएटल, वॉशिंगटन में। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मैन बुकर पुरस्कार जीतने वाली महिला का नाम क्या है? इसी वर्ष जीता है इन्होंने और मैन बुकर पुरस्कार 2019 जीत लिया है जोखा अल्हार्थी ने। और यह कहाँ की राइटर है? जोखा अल्हार्थी बिलोंग करती है ओमान से। और इनकी रचना का नाम भी पूछा जा सकता है, तो जोखा अल्हार्थी की रचना का नाम है सेलेस्टियल बॉडीज, जिसके लिए इन्हें अवार्ड दिया गया है। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा चुनाव में सबसे कम उम्र की महिला सांसद कौन बनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि आप सभी जानते हैं अभी हाल ही में लोकसभा चुनाव संपन्न हुए थे, इसमें सबसे कम उम्र की महिला सांसद बन गई है चंद्राणी मुर्मू। और यह किस राज्य से बिलोंग करती है? यह बिलोंग करती है ओडिशा से। ओडिशा से यह सांसद है। ओडिशा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक। गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। और ब्लैक पैगोडा यह भी ओडिशा राज्य में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पत्रकारिता के लिए रेड इंक अवार्ड किसे प्रदान किया गया? तो रेड इंक अवार्ड यानी कि जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर के लिए रेड इंक अवार्ड भी हाल ही में प्रदान किया गया है रचना खैरा को। और स्वाति चतुर्वेदी यह भी पत्रकारिता से रिलेटेड है। 2018 में इन्हें प्रेस फ्रीडम अवार्ड से सम्मानित किया गया था। और प्रियंका दुबे इन्हें इसी वर्ष यानी कि हाल ही में चमोली देवी जैन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। प्रियंका दुबे याद रखिएगा नाम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फोर्ब्स के द्वारा सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली सेलिब्रिटी की लिस्ट में कौन टॉप पर रही? ध्यान दीजिए, यहाँ सेलिब्रिटी कहा जा रहा है, यहाँ पर एक्टर एक्ट्रेस सब मिक्स हैं और सेलिब्रिटी की लिस्ट में टॉप पर रही थी टेलर स्विफ्ट। यह अमेरिकी सिंगर है, यह पहले स्थान पर रही और यह लिस्ट जो निकाली गई फोर्ब्स के द्वारा निकाली गई। तो फोर्ब्स के बारे में जान लेते हैं। जो फोर्ब्स है यह एक अमेरिकी बिजनेस मैगजीन है। इसकी स्थापना की गई थी 1970 में और इसके एडिटर इन चीफ कौन है? तो इसके एडिटर इन चीफ हैं स्टीव फोर्ब्स। तो इनका नाम भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश की चौथी बार प्रधानमंत्री बनने वाली महिला का नाम क्या है? तो शेख हसीना। यह लगातार तीसरी बार और देखा जाए तो चौथी बार बांग्लादेश की प्रधानमंत्री बन गई हैं। तो बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। और ढाका में किसका हेडक्वार्टर स्थित है? बिम्स्टेक का। और कौन बनी है? शेख हसीना। तो इनसे रिलेटेड करंट अफेयर का क्वेश्चन है। अभी हाल ही में शेख हसीना को doctor Kalam Smriti international excellence award से भी सम्मानित किया गया है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व कौशल प्रतियोगिता, इसमें मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? रिसेंट का क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और स्किल कंपटीशन में मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है श्वेता रतनपुरा। और इन्होंने कौन सा मेडल जीता है? इन्होंने जीता है कांस्य पदक, यानी कि ब्रॉन्ज मेडल। और बात यहाँ पर कौशल की आ रही है, यानी कि स्किल की, तो आपको मालूम होना चाहिए हमारे स्किल डेवलपमेंट मिनिस्टर कौन है? यह है महेंद्र नाथ पांडे। और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है? चंदौली, उत्तर प्रदेश। और यह विश्व कौशल प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की गई थी? यह आयोजित की गई थी कजान, रूस में। तो ये भी आप याद रखिएगा। इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बनी है? यह बन गई हैं सराय खुमैलो। और यह किस कंट्री से बिलोंग करती हैं? तो इनकी नेशनैलिटी है साउथ अफ्रीकन। ये आप याद रखिएगा, कंफ्यूजन हो सकता है। पहली भारतीय महिला जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की, बछेंद्री पाल। पहली महिला दिव्यांग अरुणिमा सिन्हा। पहली महिला आईपीएस अपर्णा सिंह या अर्पणा कुमार। और माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली अश्वेत महिला सराय खुमैलो। और सबसे ज़्यादा चढ़ाई किसने की है? कामी शेरपा ने। तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना इन नामों में, याद रखना है। तो दोस्तों यह थे 2019 की टॉप 40 महिलाएं जो कि चर्चे में रही है। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। पसंद आया है तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।